Next question. Uh, question says if a body of mass 0.98 kg is made to oscillate on a spring of a force constant 4.84 Newton per meter, angular frequency of the body is, हमें बताना है ओमेगा की वैल्यू क्या होगी। अगेन सवाल मुश्किल है, कैलकुलेशन थोड़ी सी यहाँ पे, अ, टीडियस है। मैं आपको ये भी सिखाता हूँ इस तरह की अगर कैलकुलेशन में फंस जाएं एग्जाम हॉल में तो कैसे बाहर निकल सकते हैं, कौन सी छोटी-छोटी चीज़ें हम कैलकुलेशन में यूज़ कर सकते हैं। नाउ हमें मास दिया हुआ है, स्प्रिंग कांस्टेंट दिया हुआ है, हमें पता है कि ओमेगा की वैल्यू हो जाएगी under root K by M. Value रख के, आ, यहाँ पे हमारा बन जाएगा, के की वैल्यू अपने को दे रखी है 4.84 डिवाइडेड बाय 0.98, ऊपर और नीचे 100 से मल्टीप्लाई कर दें तो ये बन जाएगा under root of 484 divided by 2 multiplied by, uh, 49, right. So, uh, ऊपर अगर हमने रखा 484, 484 की वैल्यू हो जाएगी, इसका अंडर रूट आ जाएगा 22 डिवाइडेड बाय ये हो गया आपका, आ, ये वैल्यू हो गई 7, आ, मल्टीप्लाइड बाय 1 बाय रूट टू, ये आपकी वैल्यू रह जाएगी। इसको भी अगर हम चाहें तो रूट टू बाय टू लिख सकते हैं। सो ये आपका ट्वेंटी टू बाय सेवन यानी कि पाई आ गया, और ये रूट टू बाय टू, इसकी वैल्यू पॉइंट सेवन हो जाएगी। तो ये हो गया three point one four multiplied by zero point seven, इसको मल्टीप्लाई करके अपना आंसर आ जाएगा। तो इसको मल्टीप्लाई करते हैं तो ओमेगा की वैल्यू अप्रॉक्सीमेटली टू, uh, two point two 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 two, ये वैल्यू आ जाती है। तो अपना option number B would be the right answer, right. इसी को करने का एक और थोड़ा सा तरीका हो सकता है। अगेन फिर एग्जाम हॉल में आप क्या जो चमक जाएगा वो बेस्ट तरीका है। अगर आप यहाँ तक आ गए, राइट, इसको हम लिख सकते हैं, आ, ये तो सवाल हो गया अपना, बस इसको कैलकुलेशन कैसे और बेटर कर सकते हैं, सिर्फ इसको एक्सप्लोर कर रहे हैं। इसको मैं लिख सकता हूँ, इसको हम लिख सकते हैं omega will be equal to under root of 484 divided by ये आ गया अंडर रूट ऑफ 98। नाउ, 484 तो आपका हो जाएगा, uh, 22, नीचे जो 9.8 है उस 9.8 को हम पाई स्क्वायर, uh, लिख सकते हैं। तो इसको और हम लिख सकते हैं, ये हो जाएगा 22, uh, ये तो ऊपर हो गया 22 डिवाइडेड बाय ये हो गया under root of 10 pi square. Alright, तो ये आपकी जो वैल्यू बन गई ओमेगा की, ये हो गया 22 divided by pi. Alright, interestingly pi और, uh, मल्टीप्लाइड बाय अंडर रूट 10 आ जाएगा। अगेन इंटरेस्टिंगली पाई को हम, uh, लिख सकते हैं ट्वेंटी टू बाय सेवन और 22 आपका कैंसिल हो जाएगा। सो ये हो गया 22 multiplied by, uh, under root of 10 divided by 10, ये तो यही वैल्यू हुई। पाई को हम लिख सकते हैं, uh, डिवाइडेड बाय 22 इंटू सेवन, तो 22 कैंसिल हो जाएगा, ये वैल्यू हो गई 7 multiplied by under root 10 divided by 10। Again यहाँ पे आपको रूट टेन की वैल्यू पता होनी चाहिए, या फिर रूट टू और रूट फाइव की वैल्यू हो उसको भी एक्सप्लोर करके हम लिख सकते हैं, और एक डेसिमल प्लेस, अ, उसके बाद हमें लगाना है। ऑफकोर्स इसका आंसर फिर वापस 2.2 के आसपास ही आएगा। Alright, so based on this, uh, हम कह सकते हैं कि ऑप्शन नंबर बी 2.2, uh, 2.22 radian per second would be the right answer.